सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आई होप आप सभी लोग बेहतरीन होंगे और बेहतरीन तरीके से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। आज हम इस वीडियो में UP board class twelfth prose के अंतर्गत जो आपका सिक्स्थ चैप्टर है poets and pancakes, जिसे लिखा है अशोका मित्रन जी ने। आज हम इस वीडियो में इस चैप्टर के सभी शॉर्ट क्वेश्चन एवं उनके आंसर को डिस्कस करेंगे। वीडियो आपको कैसा लगेगा यह आप देखने के बाद हमें कमेंट करके अवश्य बताएंगे। तो देखिए साथियों, आपका जो पहला क्वेश्चन है वह क्वेश्चन है what was pancake. Pancake क्या था? How was it related to Gemini studios, और यह Gemini Studios से कैसे संबंधित था? तो आप इसका आंसर लिखेंगे, pancake was the brand name of the makeup material. Pancake श्रृंगार की सामग्री का एक ब्रांड नेम था। It was related, यह संबंधित था टू Gemini Studios, यानी कि Gemini Studios से। यह Gemini Studios से संबंधित था एज, क्योंकि it was used, इसका प्रयोग किया जाता था in Gemini Studios, Gemini studio में। फॉर द मेकअप, यानी कि साज सज्जा के लिए, ऑफ ऑल द आर्टिस्ट्स, यानी कि सभी कलाकारों के, इंक्लूडिंग, जिसमें कलाकार शामिल थे, सीनियर्स एंड जूनियर्स, यानी कि सीनियर और जूनियर, यानी कि वरिष्ठ और कनिष्ठ आप कह सकते हैं। I hope अच्छे से इसे लिख सकते हैं आप, बहुत इजी शब्दों में है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, where was the makeup department of the Gemini studios situated. Gemini studios का श्रृंगार विभाग कहाँ पर स्थित था? तो आप इसका आंसर लिखेंगे, the makeup department of Gemini studios, Gemini studios का विभाग वॉज सिचुएटेड, स्थित था, in the upstairs of a building, यानी कि एक इमारत की ऊपर मंजिल पर या ऊपरी मंजिल पर। दैट, जिसके बारे में वॉज बिलीव्ड, विश्वास किया जाता था, यानी जिस इमारत के बारे में विश्वास किया जाता था, टू हैव बीन, कि यह रहा है, रॉबर्ट क्लाइव्स स्टबल्स, यानी कि रॉबर्ट क्लाइव का अस्तबल। अब अस्तबल क्या होता है? जहाँ घोड़े रखे जाते हैं उसे अस्तबल कहते हैं। आप चाहें तो एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और देखते हैं आपका जो थर्ड क्वेश्चन है। आपका थर्ड क्वेश्चन है, How could national integration be seen in makeup department? श्रृंगार विभाग में राष्ट्रीय एकीकरण को कैसे देखा जा सकता था? तो आप इसका आंसर लिखेंगे, इन द makeup department यानी कि श्रृंगार विभाग में national integration could be seen, राष्ट्रीय एकीकरण को देखा जा सकता था बाय ऑब्जर्विंग यानी कि निरीक्षण करके द पीपल्स लोगों का, वर्किंग जो कार्य कर रहे हैं, देयर माने वहाँ। इन द makeup department यानी कि श्रृंगार विभाग में national integration could be seen by observing the peoples working there, राष्ट्रीय एकीकरण को वहाँ कार्य करते हुए लोगों का निरीक्षण करके देखा जा सकता था। It contained इसमें शामिल थे बंगाली, एक बंगाली शामिल था, महाराष्ट्रियन, एक महाराष्ट्रियन शामिल था, आंध्रा, एक आंध्र का निवासी शामिल था, लोकल तमिल्स और लोकल तमिल लोग भी शामिल थे, एंड अदर्स इसके अलावा दूसरे लोग भी शामिल थे, फ्रॉम अदर कल्चर दूसरी संस्कृति के, एंड प्लेसेज और दूसरे स्थानों के, हु शोव्ड नेशनल इंटीग्रेशन जो राष्ट्रीय एकीकरण को दिखाते थे। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं साथियों, और आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, what strict hierarchy was maintained in makeup department? श्रृंगार विभाग में क्या सख्त पदानुक्रम निर्वाहित किया गया था या कायम रखा गया था? तो आप आंसर लिखेंगे, इन द makeup department यानी कि श्रृंगार विभाग में a strict hierarchy was maintained यानी कि एक कठोर पदानुक्रम को कायम रखा गया था या बनाया गया था। द चीफ मेकअप मैन यानी कि मुख्य श्रृंगारकर्ता used to make up chief actors and actress यानी कि मुख्य अभिनेताओं और अभिनेत्रियों का श्रृंगार किया करता था। His senior assistant made the second hero and heroine यानी कि और जो उसका जो वरिष्ठ सहायक होता था वह दूसरे नंबर के अभिनेता और अभिनेत्री का श्रृंगार करता था। The junior assistant the main comedian and so forth और जो उसका कनिष्ठ होता था, जो जूनियर होता था, वह सहायक मुख्य हास्य कलाकार यानी कि जो कॉमेडियन होता है उसे, और इसी क्रम में यह आगे कार्य करता था। आप चाहें तो इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, who was the office boy? Office boy कौन था? What were his qualities? और उसकी विशेषताएं क्या थीं? तो आप इसका आंसर लिखेंगे, the office boy was a worker in the makeup department of Gemini studios. यानी office boy Gemini studios के श्रृंगार विभाग में एक कर्मचारी था। Who, uh, shouldered the responsibility of painting to the crowd players, यानी कि जो भीड़ की भूमिका अदा करने वाले पात्रों को, आ, पोतता था या उन्हें pancake लगाता था और उसकी यही जिम्मेदारी थी। He was not exactly a boy, वह वास्तव में एक लड़का नहीं था। He was in early forties, वह लगभग चालीस वर्षीय था। He was a bit of a poet, वह एक थोड़ा या थोड़ा सा कवि भी था। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, how did the boy help the author to enlighten his talent? लड़के ने लेखक की उसके हुनर को जानकारी देने अर्थात प्रकाश डालने में कैसे मदद की? तो आप इसका आंसर लिखेंगे, the boy in the makeup department, यानी कि श्रृंगार विभाग में वह लड़का, वंस डिसाइडेड, एक बार निश्चय किया, दैट कि the author should be enlightened on how great literary talent was being allowed to go waste in the department fit only for barbers and perverts. यानी कि जो श्रृंगार विभाग में लड़का था उसने एक बार निश्चय किया कि लेखक को यह जानकारी दी जानी चाहिए कि किस प्रकार से एक साहित्य प्रतिभा एक ऐसे विभाग में बेकार हो रही थी जो केवल बाल काटने वालों और किसी कुमार्गी के लिए ही उपयुक्त था। यानी कि यह बात जो चालीस वर्षीय लड़का था जिसे office boy के नाम से जाना जाता था उसने अशोका मित्रन जी को बताई। अगला क्वेश्चन है, who was Kothamangalam Subbu, यानी कि जो Kothamangalam Subbu कौन था? तो आप आंसर लिखेंगे, Kothamangalam Subbu was the number two at Gemini studios. Kothamangalam Subbu Gemini studios में नंबर दो पर था। He was a Brahmin and tailor made for films, यानी कि वह जाति से ब्राह्मण था और वह फिल्मों के लिए पूरी तरह से अनुकूल था। He had the quality to handle each and every situation in any case, यानी कि उसके अंदर किसी भी स्थिति में प्रत्येक हालात को संभालने की विशेषता थी। He was the right hand of the boss of the Gemini studios, और वह Gemini Studios के मालिक का दायां हाथ था।
अगला क्वेश्चन देखिए, What was the position of Subbu in Gemini Studios and why? यानी Gemini Studios में Subbu की क्या स्थिति थी और क्यों? तो आप इसका आंसर लिखेंगे, The position of Subbu in Gemini Studios was number 2, यानी कि Gemini Studios में सुब्बी, Subbu का दूसरा स्थान था। इट वॉज सो, ऐसा इसलिए था, बिकॉज क्योंकि he was having the solution of every problem, क्योंकि उसके पास हर समस्या का समाधान था। एंड समटाइम्स ही कंसल्ड या counseled the boss also when the boss was fixed in a problem, यानी कि कभी-कभी जो बॉस था वह समस्या में होता था तो वह उसका निपटारा भी निकालता था। सेकेंडली, दूसरे रूप से Subbu was ready to solve every problem always, यानी दूसरे तरीके से Subbu हर समस्या को समाधान करने के लिए तैयार रहता था। And his behaviour was very cheerful towards everybody, और हर किसी के प्रति उसका व्यवहार बहुत ही चीयरफुल था। आप चाहें तो एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका हिंदी में, ये रहा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, What were the works and abilities of Subbu? Subbu, Subbu के कार्य व योग्यताएँ क्या थीं? तो आप आंसर लिखेंगे, Subbu's works and abilities were a lot more, यानी कि Subbu के कार्य और योग्यताएँ बहुत ही ज़्यादा थीं। In the absence of boss, यानी कि बॉस की अनुपस्थिति में, he was there to manage each and everything, यानी कि वह वहाँ पर प्रत्येक चीज़ों को संभालने के लिए था। Subbu had a separate identity as a poet, यानी कि Subbu की एक कवि के रूप में भी अलग पहचान थी। He was a successful person in films, और वह फिल्मों में एक सफल व्यक्ति भी था। He was an amazing actor also, और वह एक लाजवाब अभिनेता भी था। He was a charitable and improve, improvident man who used to feed and support many persons, यानी कि वह एक धर्मार्थ और अपव्ययी व्यक्ति था जो अनेकों व्यक्तियों को खिलाता व सहारा देता था। Who meet with him in their needs, जो उनसे उनकी आवश्यकताओं में मिलता भी था। ओवरऑल यानी कि कुल मिलाकर Subbu was a gentle and cheerful person, Subbu एक सभ्य और खुशनुमा व्यक्ति था।
देखिए अच्छा क्वेश्चन है, बोर्ड में आने लायक है। अगला क्वेश्चन है, why did Subbu have enemies at Gemini studios? Gemini studios में Subbu के दुश्मन क्यों थे? तो आप आंसर लिखेंगे, Subbu had enemies in Gemini studios due to many reasons. यानी Subbu के Gemini Studios में दुश्मन अनेकों कारणों से थे। It was so, ऐसा इसलिए था because क्योंकि he seemed so close and intimate with the boss. यह इसलिए था क्योंकि वह बॉस के बहुत नज़दीक और ख़ास था। His general demeanour resembled a sycophant. His readiness to say nice things about everything for his popularity. यानी उसका सामान्य व्यवहार चापलूस जैसे व्यवहारों से मिलता था। और these all were the reasons which made his enemies in the Gemini studios. प्रत्येक चीज़ के बारे में अच्छा बोलने की उसकी तत्परता अथवा उसकी लोकप्रियता, ये सभी कारण थे जो Gemini Studios में उसके प्रति शत्रु थे। अगला क्वेश्चन है, what was the story department in Gemini studios? Gemini studios में कथानक विभाग क्या था? तो आप इसका आंसर लिखेंगे, इन Gemini Studios यानी कि Gemini Studios में there was a department called story department, यानी कि एक विभाग था जो कहानी विभाग कहलाता था। Comprised a lawyer and assembly of writers and poets, जिसमें एक वकील तथा लेखकों और कवियों का एक समूह शामिल था। Subbu was also grouped under the story department. Subbu भी कहानी विभाग में या कहानी विभाग के अंतर्गत नामांकित था। अगला क्वेश्चन है, how did the lawyer of story department destroy the career of an extremely brilliant actress? कहानी विभाग के वकील ने एक अत्यधिक हुनरमंद अभिनेत्री का पेशा कैसे तबाह किया? तो आप आंसर लिखेंगे, the lawyer of the story department destroyed the career of an extremely brilliant actress by switching on the recording equipment when once that actress blew over on the sets. कहानी विभाग के वकील ने एक अत्यधिक प्रतिभावान अभिनेत्री के कैरियर को रिकॉर्ड करने के करने वाले एक यंत्र को एक बार चालू करके जब वह अभिनेत्री भड़क उठी थी बर्बाद कर दिया। Then later the lawyer played hack the recording and the actress struck dumb and after it she never recovered from the terror she felt that day. यानी कि फिर बाद में वकील ने रिकॉर्ड को फिर से बजा दिया या चालू कर दिया और अभिनेत्री अवाक रह गई और उसके बाद वह कभी भी जो डर उसने उस दिन महसूस किया था उससे वह उबर ना पाई। इस प्रकार से उसने जी उसका जीवन ही बर्बाद कर दिया। अगला क्वेश्चन है, why did the lawyer lose his job? वकील ने अपनी नौकरी कैसे खोई? The lawyer lost his job because one day the boss close down the story department and this was perhaps the only instance in all human history where a lawyer lost his job because the poets were asked to go home. वकील ने अपनी नौकरी खोई क्योंकि एक दिन बॉस ने कहानी विभाग बंद कर दिया और शायद पूरे मानव इतिहास में यह एकमात्र उदाहरण था जहां एक वकील की नौकरी इसीलिए छूट गई क्योंकि कवियों को घर जाने के लिए कहा या कह दिया गया था। अगला क्वेश्चन है आपका, what is communism, how was it seen in Gemini studios? साम्यवाद क्या है और Gemini Studios में यह कैसे देखा जाता था? तो communism is a total totalitarian system of government in which a single authoritarian party control controls state owned means of production. In in Gemini studios all averse to the term communism. According to them, a communist was God, godless man who had no final or conjugal love. यानी कि साम्यवाद सरकार की एक अधिनायकवादी व्यवस्था है जिसमें एक एकल समतावादी पार्टी राज्य के स्वामित्व वाले उत्पादन की आय को नियंत्रित करती है। Gemini Studios में सभी पारिभाषिक शब्द साम्यवाद से विमुख थे, प्रतिकूल थे और उनके अनुसार एक साम्यवादी एक ईश्वरहीन व्यक्ति होता था जिसका संतानीय अथवा वैवाहिक प्रेम से कोई नाता नहीं था। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगला question, what was moral rearmament army, यानी कि मॉरल री आर्मेंट आर्मी सेना क्या थी? तो आप इसका आंसर लिखेंगे, moral rearmament army was a big troop with some 200 strong members leaded by Frank Buchman. यानी कि मॉडल री मॉडल मॉरल होगा moral rearmament army Frank Buchman द्वारा नेतृत्व किया जाने वाला कुछ 200 दमदार सदस्यों वाला एक दल था।
M R A was a kind of counter movement to international communism, यानी कि और जो एम आर ए अंतर्राष्ट्रीय साम्यवाद का एक विरोधी आंदोलन था। Somebody called the group an international circus, यानी किसी ने तो इसे, इस दल को अंतर्राष्ट्रीय सर्कस यानी कि सर्कस कह, कहा था। सर्कस क्यों कहा था? क्योंकि इसमें अलग-अलग प्रकार के लोग थे, ठीक है। Who was the another visitor at Gemini Studios, why was he welcomed? Gemini Studios में दूसरा आगंतुक कौन था, उसका स्वागत क्यों किया गया? तो आप आंसर लिखेंगे, the author visited at Gemini Studios was an English poet Stephen Spender was welcomed in Gemini Studios because he was directly invited by Mr. S S Vasan, the boss या owner of Gemini Studios. Gemini Studios में दूसरा आगंतुक एक अंग्रेजी कवि था स्टीफन स्पेंडर, उसका Gemini Studios में स्वागत किया गया था क्योंकि उसे सीधे श्रीमान एस एस वासन जो Gemini स्टूडियो के मालिक थे उनके द्वारा आमंत्रित किया गया था। अगला question, why did the visit of an English poet remain an unexplained mystery? एक अंग्रेजी कवि का आगमन एक अस्पष्टीकृत रहस्य क्यों बनकर रह गया? तो आप इसका आंसर लिखेंगे, the visit of an English poet remained an unexplained mystery. एक अंग्रेज कवि का आगमन एक अस्पष्टीकृत रहस्य बनकर रह गया बिकॉज क्योंकि he was an English poet with a territorial asset, accent and he had addressed the Tamil audience in the Gemini Studios, where Tamil films were made and audience of Gemini Studios had no meaning with English. यानी कि उसका जीवन क्यों हो गया था? क्योंकि वह क्षेत्रीय प्रभाव के साथ-साथ एक अंग्रेजी कवि था और उसने Gemini Studios में तमिल श्रोताओं को संबोधित किया था जहां तमिल फिल्में बनाई जाती थीं और Gemini Studios के श्रोताओं का अंग्रेजी से कोई भी वास्ता नहीं था। अगला क्वेश्चन है, व्हाट वाज द एनकाउंटर, यानी कि एनकाउंटर क्या था? तो इसका आंसर आप आसानी से लिखेंगे, the Encounter was a British peri, uh, periodical published in England and used to organize short story contests for all of its readers all over the world. The Encounter एक ब्रिटिश पत्रिका थी जो इंग्लैंड में प्रकाशित होती थी और संपूर्ण विश्व में अपने पाठकों के लिए लघु कथा तथा प्रतियोगिता आयोजित किया करती थी।
अगला क्वेश्चन है, who was the Stephen Spender and how was he related to Gemini studios? Stephen Spender कौन थे और वह Gemini Studios से कैसे संबंधित थे? तो ये एक इंग्लिश पोइट थे। Stephen Spender was an English poet, यानी कि स्टीफन स्पेंडर एक अंग्रेज कवि थे। And once he arrived to Gemini studios on the invitation of the owner of the studios Mister S S Vasan to give speech to address all the members of Gemini studios. और एक बार Gemini Studios के सभी सदस्यों को संबोधित करने के लिए, भाषण देने के लिए स्टूडियो के मालिक श्रीमान एस एस वासन के निमंत्रण पर Gemini Studios पहुंचे थे। सेकंड लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का, what was the god that failed, what did it refer to? The god that failed क्या था, वह क्या उल्लेख करता है? The god that failed was a book, an elegant paper paperback of American origin. The god that failed एक पुस्तक थी, सुंदर पेपर बैक में अंग्रेजी अमेरिकी मूल से संबंधित थी। A special low priced student edition in connection with the fifteen fiftieth anniversary of the Russian Revolution, written by six emi-, eminent men of letters in six separate essays. It referred to their journeys into communism and their disillusioned return. Disillusioned माने होता है भ्रम दूर हो जाना। यानी द गॉड दैट फेल्ड एक पुस्तक थी, सुंदर पेपर बैक में अमेरिकी मूल से संबंधित थी। विशेष कम कीमत वाला विद्यार्थी का अंक रूस की क्रांति की पचासवीं वर्षगांठ वाला छह अलग-अलग विद्वानों द्वारा छह अलग-अलग निबंधों में प्रकाशित की गई थी। वह साम्यवाद में उसकी यात्रा और उसकी निराशाजनक वापसी का उल्लेख करती है। इस चैप्टर का अंतिम short question, who owned the Gemini studios? Gemini studios का मालिक कौन था? तो आप आंसर लिखेंगे mister S S Vasan owned Gemini studios. श्रीमान S S Vasan Gemini studios के मालिक थे। He was a businessman of many business, और वह अनेक व्यापार करने वाले व्यापारी थे। He was the owner of Ananda Vikatan, a Tamil language weekly magazine, यानी कि वह आनंद विकेतन एक तमिल भाषाई साप्ताहिक पत्रिका थी, उसके भी मालिक थे। And he bought Motion Picture Producers Combines and renamed it as Gemini Studios. और उन्होंने मोशन पिक्चर प्रोड्यूसर्स कंबाइंस को खरीदा था तथा उसका नाम बदलकर Gemini Studios रख दिया गया था। तो इस प्रकार से इसके सभी शॉर्ट क्वेश्चन आपके लिए मैंने क्लियर कराए। अगर कहीं भी छोटी मोटी मिस्टेक हुई है तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, जैसे सर्कस मुझसे गलत पड़ गया है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताएं। Thanks for.